Hello friends, welcome to Golden Career. RRB PO and clerk mains के लिए कंप्यूटर के एमसीक्यूज़ की वीडियो आ रही है, पार्ट 23 है। आज की वीडियो में हम देखेंगे इंटरनेट टेक्नोलॉजी के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट है, दो तीन नंबर के आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन आ सकते हैं। ये पूरी वीडियो जो हमारे प्रीमियम मेंबर्स हैं वो देख पाएंगे। अगर अभी तक आपने पेड मेंबरशिप नहीं ली है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मेंबरशिप लेके आप जो है सारी वीडियोस देख सकते हैं। अच्छा, जिन्होंने मेंबरशिप अभी तक ली है, किसी का यदि लॉगिन नहीं हो रहा है तो जितनी भी मेल हमारे पास तक आए थे हमने एज ऑफ now, अभी अगर हम बात करें तो आज है डेट, एक्चुअली वीडियो में पहले रिकॉर्ड कर रहा हूँ ट्वेंटी एथ अगस्त नाइन पी एम, ठीक है, नाइन थर्टी पी एम। तब तक जितने भी मेल आए थे सबका रिप्लाई कर दिया है। यदि किसी का भी लॉगिन नहीं हो पा रहा है, कुछ इशू है, प्लीज़ वंस अगेन मेल कर दीजिए paid P A I D paid at the rate golden career dot co dot in पर। और जब एक बार आप परचेज कर लेंगे मेंबरशिप तो लॉगिन करेंगे तो कुछ ऐसे वीडियोस दिखेंगे। लोग कह रहे थे सर ये वीडियो अवेलेबल नहीं है, सारी अवेलेबल है, थंबनेल्स में थोड़ा फ़र्क है। तो यहाँ पर मैंने पार्ट अभी सही कर दिए हैं, eleven twelve thirteen, same part आप देखेंगे तो आपको पूरा वीडियो दिखेगा। पार्ट ट्वेंटी एट तक पेड में ऑलरेडी अवेलेबल है। इसमें मैं सेवन पार्ट्स और दूंगा थोड़े एडवांस लेवल के, जिसमें हम बाकी कुछ कवर करेंगे। मैं भी ज़्यादा पार्ट्स दूँ लेकिन सेवन तो कन्फर्म दूंगा। तो ये आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ की मेंबरशिप में मिलता है। अलॉन्ग विद मतलब वीडियोज़ आपको e books, practice sets, current affairs, newspaper, assignment बहुत कुछ मिलता है जो कि आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहने वाला है। चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। इंट्रानेट क्या होता है? देखिए, इंटरनेट तो आपको पता होगा जो आप एक्सेस करते हैं, ठीक है, आप उससे कोई भी डेटा पूरे वर्ल्ड में कहीं भी है जो इंटरनेट से कनेक्टेड है, आप उस सिस्टम से डेटा को डाउनलोड कर सकते हैं। इंट्रानेट क्या होता है? इंट्रानेट एक नेटवर्क होता है। इंट्रानेट भी एक क्या होता है? नेटवर्क होता है। लेकिन ये कहाँ होता है? ये विद इन ए ऑर्गेनाइजेशन होता है, विद इन ए ऑर्गेनाइजेशन। अभी जैसे किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंडर का, उसके अंदर का जो नेटवर्क बना हुआ है उसको हम इंट्रानेट बोलेंगे। जैसे बैंक का अपना इंटरनेट का नेटवर्क होता है जिसके थ्रू हम बैंकिंग सर्विसेज को एक्सेस करते हैं। जब आप ब्रांच में जाएंगे तो देखेंगे कि आप बैंक का तो डेटा एक्सेस कर पाएंगे, लेकिन आप ऐसा नहीं इस पर गूगल ओपन कर सकें, तो वो भी एक इंट्रानेट होता है। एक एक्स वाई जेड ऑर्गेनाइजेशन है, उसके अंदर एक हज़ार कंप्यूटर्स हैं, उन एक हज़ार कंप्यूटर्स में जो है, सॉरी, एक हज़ार कंप्यूटर्स आपस में कनेक्टेड हैं, वो एक प्रकार का इंट्रानेट है, ठीक है। और वो कोई इंटरनेट नहीं है, उसमें आप कंप्यूटर का डेटा एक्सेस कर सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं कि आप सब कुछ एक्सेस कर सकते हो। तो ऐसे नेटवर्क को जो है हम बोलते हैं इंट्रानेट। चलिए अगला टर्म देखते हैं। अगला टर्म है हमारा एक्स्ट्रानेट। एक्स्ट्रानेट क्या है? एक्स्ट्रानेट जो होता है वो भी एक प्रकार का नेटवर्क होता है, लेकिन वो अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन, सपोज एक ऑर्गेनाइजेशन आपकी है, यहाँ पर एक हज़ार कंप्यूटर्स लगे हुए हैं, ये है आपकी इंदौर में, एक हज़ार कंप्यूटर्स और हैं, ठीक है, यहाँ पर लगे हुए हैं पुणे में, और पाँच सौ कंप्यूटर्स की एक उनकी और ब्रांच है जो कि है अहमदाबाद में, ठीक है। ये तीनों अगर आपस में कनेक्टेड हैं तो इस प्रकार के हम जो इंटरनेट कनेक्शन है जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर का, तो फिर उसे जो है हम बोलते हैं एक्स्ट्रा नेट, ठीक है।
तो I think जो है आप ये एक्स्ट्रानेट समझ गए होंगे। अब हम बात करते हैं गेटवे के बारे में। तो गेटवे क्या होता है? गेटवे एक किसी नेटवर्क का पॉइंट होता है जो कि किसी अदर नेटवर्क के लिए एक एंट्रेंस का काम करता है, ठीक है। जैसे गेटवे ऑफ इंडिया है, गेटवे ऑफ इंडिया क्या है? इंडिया का एक प्रकार से एंट्रेंस है, ठीक है, जो बनाया गया था। सेम आपका जो गेटवे होता है वो किसी और नेटवर्क के लिए एंट्रेंस का काम करता है। जैसे आप किसी वेबसाइट पे हैं, आप आईबीपीएस का फॉर्म भरते हैं, तो आईबीपीएस का फॉर्म भरने के बाद आप पेमेंट वाले पेज पे जाते हैं, है ना, पेमेंट वाले पेज पे, तो वो क्या होता है? वो आपका होता है पेमेंट गेटवे, ठीक है। पेमेंट गेटवे के थ्रू ही आप बैंक को एक्सेस कर पाते हैं और फिर आगे की पेमेंट करके आप बाकी चीज़ें कर पाते हैं। तो ये हो गया आपका गेटवे। गेटवे क्या होता है? गेटवे एक पर्टिकुलर पॉइंट होता है नेटवर्क में जो कि एज ए एंट्रेंस एक्ट करता है किसी और नेटवर्क के लिए। जैसे बैंक का नेटवर्क है वो अलग है, आप।